दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमारे पास ये noise का smartwatch है जो कि अभी यहाँ पर ख़राब हो गया है, चार्जिंग में इसका प्रॉब्लम आ रहा है। तो अगर आपके पास भी noise का कोई भी प्रोडक्ट है जो ख़राब हो गया है, किसी प्रकार से टेक्निकल इशू आ रहा है, उसमें यहाँ पर ऑन नहीं हो रहा है, चाहे वह smartwatch हो या यहाँ पर जो कि Bluetooth स्पीकर हो या Bluetooth हेडफोन हो, कोई भी प्रोडक्ट आपको noise का ख़राब हो गया है तो एक साल के अंदर उसका warranty claim कर सकते हैं, जो कि आप पुराना प्रोडक्ट को देकर नया प्रोडक्ट ले सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स में लाइव डेमो देखेंगे कि कैसे आप noise का warranty claim करते हैं और उसके बाद यहाँ पर जो कि पुराना प्रोडक्ट को देकर नया प्रोडक्ट को कैसे लेते हैं। आइए आज की इस वीडियो में हम लोग डिटेल्स में देख लेते हैं। लेकिन इससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करिएगा। आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि noise का warranty claim को कैसे क्लेम किया जाता है।
noise का किसी भी प्रोडक्ट का warranty claim करने के लिए सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल के ब्राउज़र में आ जाना है और यहाँ पर आने के बाद सबसे पहले तो आपको सर्च करना है। जैसे ही यहाँ पर आप गूगल में आइएगा तो यहाँ पर आपको टाइप करना है noise सपोर्ट। जैसे ही आपको noise सपोर्ट आपको सर्च करिएगा तो आप यहाँ पर जो कि फर्स्ट में ही यहाँ पर देख पा रहे हैं noise सपोर्ट का ऑफिशियल साइट पर यहाँ पर आ गए हैं। जैसा कि देख पा रहे हैं आपको सपोर्ट noise का ऑप्शन दिखाया जा रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं noise का ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट कर लिए। नीचे इंस्टॉल करके आइएगा तो इनकेस यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शन दिखाया गया है। जैसा कि देख पा रहे हैं आपको track your order, raise your complaint, track your complaint, service centre और वारंटी रजिस्टर का ऑप्शन इनकेस यहाँ पर दिखाया जा रहा है। तो सबसे पहले तो हम लोग को यहाँ पर जो कि warranty claim करना है, इसके लिए नीचे में देख पा रहे हैं आपको यहाँ पर वारंटी रजिस्टर का ये जो ऑप्शन दिखाया जा रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आपको वारंटी रजिस्टर करने के लिए फॉर्म फिलअप करने का ऑप्शन आ गया है। अब यहाँ पर नीचे इंस्टॉल करके आइएगा तो इन केस देख पा रहे हैं सबसे पहले तो इन केस यहाँ पर कंट्री सेलेक्ट करने का ऑप्शन है, तो जो कि हमारा पहले से INDIA है, यहाँ पर INDIA ही रहने देना है। नीचे इंस्टॉल करके आना है और आपको यहाँ पर जो कि फुल नेम फिलअप करने का ऑप्शन आ रहा है, तो जिस नेम से आपको ऑर्डर किए थे उसी नेम को यहाँ पर आपको अपना फुल नेम यहाँ पर फिलअप कर देना है। इसके नीचे देख पा रहे हैं आपको ईमेल आईडी फिलअप करने का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर आपको अपना एक ईमेल आईडी और इसके आगे मोबाइल नंबर फिलअप कर देना है। Email ID mobile number fill up करने के बाद नीचे में यहाँ पर जो कि देख पा रहे where did you bought from, यानी कि आप जो भी प्रोडक्ट आप परचेज किए थे तो कहाँ से परचेज किए थे, जैसे कि अमेजॉन, कैनन, क्रोमा, तो आपको जहाँ से आप प्रोडक्ट को परचेज किए थे इन केस यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है। जैसे कि हम फ्लिपकार्ट से परचेज किए तो हम फ्लिपकार्ट यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं आपको सेलेक्ट योर प्रोडक्ट का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ से आपको प्रोडक्ट सेलेक्ट करना है कि आपको कौन सा प्रोडक्ट आपको परचेज किए थे। तो हम यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं जो भी प्रोडक्ट आप परचेज किए थे उनका नेम यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। प्रोडक्ट का नेम यहाँ पर जो कि सेलेक्ट करने के बाद नीचे आपको यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं आपको ऑर्डर नंबर आपसे पूछा जा रहा है, तो आप ऑर्डर नंबर इजीली यहाँ पर जो कि आप जो भी प्रोडक्ट का इनवॉइस आप डाउनलोड कीजिएगा वहाँ से आप ऑर्डर नंबर ले सकते हैं। अगर आपको यहाँ पर जो कि इनवॉइस डाउनलोड करना नहीं आता है तो आगे में मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आपको इनवॉइस को डाउनलोड करेंगे। तो उस उससे यहाँ पर जो कि आपको अपना इनवॉइस का यहाँ पर जो भी ऑर्डर नंबर होगा आपको यहाँ पर ऑर्डर नंबर फिलअप कर देना है। इसके आगे यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं आपको सीरियल नंबर आपसे पूछा जा रहा है। तो जब कभी भी आप प्रोडक्ट को परचेज किए थे वहाँ से आपको जो जिस प्रोडक्ट का यहाँ पर जो कि डिब्बा होगा उसमें आपको पीछे आपको जैसा कि देख पा रहे पीछे आपको सीरियल नंबर दिखाया जाएगा, तो वहाँ से आपको सीरियल नंबर लेना है, ऑर्डर नंबर और यहाँ पर जो कि देख पा रहे सीरियल नंबर आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। जैसा कि देख पा रहे आपको कंट्री, आपको अपना full name, email ID, mobile number, order number और सीरियल नंबर फिलअप करने के बाद नीचे इंस्टॉल करके आना है। और उसके बाद यहाँ पर जो कि देख पा रहे रजिस्टर नाउ का ऑप्शन है, सिंपली गाइस रजिस्टर नाउ पर आपको क्लिक करना है। तो आपके मोबाइल नंबर पर one time password OTP send किया गया है, ओटीपी को यहाँ पर आपको फिलअप कर देना है। और ओटीपी फिलअप करने के बाद वेरीफाई ओटीपी पर आपको क्लिक करना है। तो देख पा रहे हैं यहाँ पर जो कि लिखा गया है यू हैव सक्सेसफुली रजिस्टर, यहाँ पर क्लोज का ऑप्शन दिखाया जा रहा है। इजीली यहाँ पर आपको क्लोज पर क्लिक करना है। तो हमारा यहाँ पर जो कि देख पाएँ कि कंप्लेन जो कि रजिस्टर हो गया है। अब यहाँ पर जो कि देख पा रहे आप थोड़े समय के लिए वेट कीजिएगा तो आपको यहाँ पर जो कि एक टिकट नंबर आपको जनरेट होगा। इजीली आपको ऑर्डर ट्रैक करने के लिए ट्रैक your complain पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जो कि देख पा रहे टिकट नंबर का ऑप्शन दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर पर टिकट नंबर सेट किया सेंड किया जाएगा। टिकट नंबर को यहाँ पर आपको फिलअप करना है और मोबाइल नंबर फिलअप करना है और उसके बाद सबमिट पर क्लिक करके यहाँ से आपको अपना डिटेल्स का यहाँ ट्रैक कर सकते हैं। तो इस प्रकार से इजीली जो कि noise का कोई भी प्रोडक्ट का warranty claim कर सकते हैं। अब आपको बताते हैं कि आप यहाँ से इनवॉइस कैसे आप डाउनलोड करिएगा। कोई भी प्रोडक्ट का इनवॉइस डाउनलोड करने के लिए, जैसे कि हम फ्लिपकार्ट से प्रोडक्ट ऑर्डर किए थे तो आप फ्लिपकार्ट या अमेजॉन कोई भी जहाँ से आप प्रोडक्ट ऑर्डर किए थे उसका यहाँ पर जो कि अकाउंट में आ जाना है और उसके बाद यहाँ पर जो कि देख पा रहे हैं ऊपर में ऑर्डर का ऑप्शन दिखाया जा रहा है, ऑर्डर पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर इनकेस काफ़ी सारे आप जो भी प्रोडक्ट ऑर्डर किए थे उसका ऑर्डर यहाँ पर दिखाया जा रहा है। इनमें से जो भी प्रोडक्ट का आप यहाँ पर जो कि इनवॉइस डाउनलोड करना चाहते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर जो कि वॉच का इनवॉइस डाउनलोड करना चाहेंगे तो इसके लिए यहाँ पर जो कि देख पा रहे यहाँ पर प्रोडक्ट पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद नीचे इंस्टॉल करके आइएगा तो यहाँ पर जो कि देख पा रहे डाउन इनवॉइस डाउनलोड का ऑप्शन दिखाया जा रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। तो ऊपर में देख पा रहे हमारे यहाँ पर नीचे में लिखा गया है डाउनलोड जो कि कंप्लीट, और ऊपर में देख पा रहे हमारे यहाँ पर जो कि इनवॉइस डाउनलोड हो गया है। इजीली इस पर क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार का आपको इनवॉइस दिखाया जाएगा। इसको यहाँ पर जो कि जूम करिएगा तो यहाँ से आप देख पा रहे हैं आप यहाँ पर जो कि ऑर्डर नंबर इजीली यहाँ पर आपका दिखाया जा रहा है। तो यहाँ से आप ऑर्डर नंबर देख सकते हैं और जो कि यहाँ पर जो कि सीरियल नंबर आप प्रोडक्ट का जो भी प्रोडक्ट का बॉक्स होगा वहाँ से आप सीरियल नंबर पता कर सकते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पर कोई भी प्रोडक्ट का यहाँ पर जो कि warranty claim कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो से आपको नॉलेज मिला होगा। चैनल पर नया होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक से, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।